लॉजिकल रीजनिंग, जो के अनलेटिकल रीजनिंग के साथ टेस्टों में आता है, उसका क्वेस्चन हम डिसकस करने लगे हैं, और यह बहुत अच्छा क्वेस्चन है, जो एक खास टाइप के आर्गुमेंट क्वेस्चन को फोकस करता है, तो अगर स्टेटमेंट पढ़ने से पहले आप इसकी क्वेस्चन बढ़ने के इसने पूछा क्या है, तो आपका पढ़ते हुए उस पे फोकस रह सकता है, आप इस टेकनीक को एडॉप्ट कर सकते हैं, ज्यादतर बुक्स रिकमेंट करती है कि पहले देख लें उसने पूछा क्या है, क्योंकि इसमें आठ टा हो रहा है किस बन्याद पे कि यह नाकाम है किसी खास बात का इलान करने में, किसी बात को वजाहत करने में, उसकी तरफ इशारा करने में, तो गोया जो चीज वीकन कर रही है इस आर्गुमेंट को, या जिस बात का जिकर करने में वो नाकाम है, वो हमारा टार्गेट है, वो ever own कि हमारा जो नया मौडल आयास उपर वाश का ये सबसे अच्छी है यनि अगर आप खरीदोगे तो इससे अच्छी कभी आपने नहीं खरीदी होगी अब उसके फजाइल बेयान करने लगा इट कम्स इन एनिया 14 डेकोरेटर कलर्स ये 14 मुक्तलिफ सजावट वाले रंगों में आती है यानि आपका किचन जिस रंग में भी रंग बना हुआ है ये उसी डेकोरेशन के मताबक अजस्ट हो जाएगी ये इतनी खामोशी से काम करती है शोर नहीं करती कि बासका तो ये चल रही होगी आपको लगेगा ये चली नहीं रही है और आपको चेक करना पड़ेगा कि वाकई ही चल रही है और सबसे बड़ी बात इसमें इन डिफरेंट विर्थ एंड हाइट ये मुख्लिफ चुड़ाई और उन्चाई में आती है कि आपको अपना मुझूदा किचन कोई दुबारा डिजाइनिंग नहीं करनी पड़ेगी वह जिसतनी गुझाईश आपके पास है डिश वाशर के लिए उसी साइज में आपको ये अवेलिबल हो जाएगी तो देखें वो खुबियां किसकी बियान कर रहा है ज़ा अची डिश वाशर कहां रहा है और खुबी क्या बता रहा है 14 मुझतलिफ रंगों में दस्तियाब है खमोशी से काम करती है और डिफरंट साइजों में दस्तियाब है तो अच्छी वेश वाशर के लिए क्या ये प lenses को इनिया हुआ होती है को ऐसी खुबी बियान करनी चाहिए थी ना तो जो असल उसके सुपर डिश वाश होने की वज़ा होनी चाहिए उसका उसने जिकर ही नहीं किया और इधर उधर की खुबीयां बियान कर दी है जिनका उसकी वाशिंग अबिलिटी से तल्ग नहीं है तो यह इसमें कमी हमें नजर आ रही है तो यह हम क्वेस्टन अगर पहले पढ़ लेंगे तो हम नकामी पे फोकस करके उसका आइडिया लगा लेंगे और फिर आप्शन में देख लेंगे कि कौन सी आप्शन इस तरफ इशारा कर रही है आप्शन ए कहती है टर्म्स अफ वरंटी कि उसने वरंटी की शरायत नहीं बताई तो बिलकुल बाके उसने नहीं बताई लेकिन क्या इसका बताना उसके आर्गुमेंट के लिए जरूरी था आर्गुमेंट का फोकस तो बेस्ट डिश वाशर पे था तो बेस्ट होने के लिए वरंटी की शरायत नहीं बलके उसकी परफॉर्मस इशू होनी चाहिए B कहता है How well dish washer washes dishes वो कितनी अच्छी तरह dishes को दोती है तो यही बात है जो असल में उसे बतानी चाहिए थि तभी हम कहसकते हैं यह अच्छा dish washer है तो ये option B है जो के missing है तो answer is option B अब बाकी options को भी देख लेए उनमें ये बात नहीं है C कहा रही है specific sizes available कि क्या size दस्तियाब है तो size का नहीं बताया exact size नहीं बताया इस size से क्या फरक पड़ता है उसके अच्छा हो ना size से पर depend तो नहीं करता D कहता है How much electricity dishwasher uses विजली कितनी इस्तिमाल करती है ये नहीं बताया तो विजली कम इस्तिमाल करना एक दाफी को भी ज़ूरूर हो सकती है लेकिन पहले तो देखना होता है असल काम भी होता है कर नहीं होता है अगर एक washer विजली कम इस्तिमाल करता है لे कि जो है वो प्लेटें अच्छी नहीं दोता तो फैदा क्या यह कहता है इसमें कितनी डिशें रखी जा सकती है तो पर रखी जाने की बज़ए उर्फज कितनी अच्छी दोई जाती है इस पर फोकस होना चाहिए तो हर अंदाज में हमें लग रहा है जो मिसिंग चीज है वो भी है कि डिश वाशर टिशों को वाश करने के हवाले से क्या करता है वो उसे बताना चाहिए था वो उसने नहीं बताया तो यह उसके आर्गोमेंट की कमी है तो इसको आप वीकन वाला क्वेस्टन की टाइप हो भी यह और भी बाकी टाइप्स के क्वेस्टन के लेक्चर्स आपके पास यहां दस्तियाब हैं आप उन्हें देखें बार बार देखें ताके आर्गोमेंट को समझने के अंदास आपके जहन में बैठ सकें और आप पेपर में भी अच्छा परफॉर्म कर सकें और अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक कर लें बहुत शुक्रियां